हेलो फ्रेंज असलाम आलेकूं, वेलकम को परविंस पक्वान फ्रेंज आज हम बनाने वाले हैं मुंफली की चिक्की बस तीन चीजों की जरुत हमें होगी इसे बनाने के लिए बहुत ही टेस्टी और क्रिस्पी बनकर रडिर होती है तो चलिए इसे बनाते हैं मुंफली की चिक्की बनाने के लिए हमें सिर्फ तीन चीजों की जरुत है यहां पर मुंफली, गूर्ड और देसीगी तो यहां पर मैने एक कप मुंफली ली है मैने मेरे पास मेजरिंग कप है 150 ग्राम का इससे मैंने एक कप लिया है मुंग फली को हम भून लेंगे और इस तरह से इसको हम आदे आदे तुकड़ों में कर देंगे एक कप मैंने यहाँ पर भूर लिया है एक सो पचास गाम इसको मैंने बारिक तोड़कर रखा है और एक चमच हम देशी की लेंगे तो चलिए बनाते हैं इसे ग्यास के उपर एक कडाई ले लेंगे सबसे पहले हम इसमें एक चमच घी डाल देंगे घी हमारा मेल्ट हो गया है अब हम इसमें गोट डाल देंगे इसे हम लोग फ्लेम पर मेल्ट कर लेंगे इसके हमें चाशनी मिनानी है यहां पर गोड हमारा मेल्ट हो गया है इसे हम लगाता चलाते रहेंगे और इसमें अच्छा ज्ञाग आने तक इसे हमें पकाना है अब इसमें अच्छा ज्ञाग आ गया है अभी हमारा गोड पका के नहीं इसे करने के लिए हम कि एक कटोली में पानी ले लेंगे और इसमें थोड़ा सा गोड हम डाल कर देखेंगे तो देखें गोड अब यह हमारे नहीं पका है यह थोड़ा खीच रहा है इसे हमें कड़क होने तक पकाना है तो इसे हम और पकाएंगे थोड़ी देर चलिए अब अच्छे से पक गया है देखते हैं हम इसे चेक करके तो यह देखें हमारा गूड जो है कड़क हो गया है इसका अब यह पक गया है अब हम इसमें मूंफली के दाने लाग लेते हैं और इसे हम कंटीनू हम चलाते रहेंगे गयास को हम बन नहीं करेंगे अगर हम बन कर देंगे तो यह फॉरन जम जाएगा इसे हमें चलाते लेना है और अच्छे से मिक्स कर लेना है हमारी गुड़ा और चिकी अच्छे से मिक्स होगी है अब हम गयास को बन कर देते हैं अब हम यह आपर एक चक्ला ले लेंगे इसके उपर हम थोड़ा सा तेल बिछा देंगे और इसके उपर हम हमारी गुड़ा और मुंफली चक्की को डाल देते हैं इसे हमें अच्छे से इसके उपर फैला लेना है पतला पतला हम बेलन ले लेंगे उसके उपर हम थोड़ा से तेल लगा लेंगे और इसे हम बेलन से पतला लेने पतला लेके उसके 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 उसकेज़ा बैलाएं कि अच्छे से फैला दिया है यह देखिए अब हम इसे कट करेंगे एक छूरी की मदब से अब हम एक छूरी ले लेंगे और हम इसको कट कर देंगे जितने बड़े साइज पीसे साफ रखना चाहते है वह इसाफ से इसे कट कर दीजिए देंगे इसे मैंने कट कर दिया है अब हम इसे थंड़ा होने के लिए रभ देंगे तो यह देखें फ्रेंस हमारी चिकी थंडी हो गई है मैंने इसे एक प्लेट में निकाल दिया है तो आप लोगों को मेरे फली की चिकी की रेसिपी कैसे लगी अगर आपको पसंद आईए तो मेरे चैनल को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए तो मिलते हैं नेक्स रेसिपी में तब तक के लिए अलाइब